नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जय दोस्तों, आइए आज के आउटसोर्सिंग kache karamchari जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई। तो सबसे पहली खबर दोस्तों देख लेते हैं, यहाँ पर एक कॉमन खबर जो सभी के काम की है। यहाँ पर बता दें दोस्तों, आप लोगों को सरकारी सुविधाओं का लाभ लेने के लिए अब यूएएन होना अनिवार्य है। जी हाँ दोस्तों, यूएएन नंबर होना अब जरूरी है। अब यूएएन नंबर क्या होता है उन साथियों को तो जरूर पता होगा जिनका पीएफ कटता है। जी हाँ दोस्तों, जिनका प्रोविडेंट फंड, जिनका पीएफ कटता है उनको तो इसके बारे में जरूर पता होगा, लेकिन दोस्तों आप लोगों को थोड़ा सा ब्रीफ जानकारी इसके बारे में दे देते हैं। देख लीजिए, यहाँ पर सरकार जो बड़ा बदलाव करने जा रही है, सरकार से जुड़ी इस विभिन्न स्कीमों का लाभ लेने के लिए यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, जी हाँ यूएएन यूनिवर्सल अकाउंट नंबर रखना जरूरी होगा। श्रम मंत्रालय इसकी तैयारी कर रहा है और जल्द ही इसे अनिवार्य बनाया जा सकता है। अभी जिन कर्मचारियों का प्रोविडेंट फंड यानी कि पीएफ खाता है उनको तो इसके बारे में जो है जानकारी पता है और उनका जो है यूएन नंबर होता भी है, यूएएन नंबर। हालांकि असंगठित सेक्टर में काम करने वाले श्रमिक या जिनका पीएफ नहीं कटता वैसे श्रमिकों के पास यूएएन नंबर नहीं होता। श्रम मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक असंगठित सेक्टर के श्रमिकों को भी ई श्रम पोर्टल के माध्यम से यूएएन नंबर जारी किया जा रहा है। भविष्य में अगर किसी भी प्रकार की स्कीम का लाभ लेना है तो उसके लिए यूएएन नंबर अनिवार्य होगा। चाहे जिस, अगर एक एग्जांपल दें तो आप लोगों को जैसे अटल पेंशन सेवा की स्कीम है उसका अगर लाभ लेना है, उस योजना का लाभ लेना है तो उसके लिए भी आप लोगों को जो है यूएएन नंबर की आवश्यकता होगी। और इसके लिए कहाँ से आपको यूएएन नंबर मिलेगा? ई श्रम पोर्टल से ये नंबर जो आपको मिलेगा। बता दें आप लोगों को उनतीस करोड़ से अधिक दोस्तों जो है ई श्रम पोर्टल पर जो कर्मचारी हैं एक तरह से संगठित असंगठित वर्ग के, वो पंजीकृत हो चुके हैं। सूत्रों के मुताबिक यहाँ पर बताया गया है कि इसका जो फायदा यह होगा कि सरकार के पास पूरा डाटा रहेगा कितने लोग सरकारी स्कीम का फायदा उठा रहे हैं। अभी कई बार ऐसा होता है कि कोई असंगठित सेक्टर की नौकरी छोड़ अपना काम करने लगता है, लेकिन उसके पास यूएएन नंबर होगा तो वह सरकारी लाभ से जुड़ा रह सकता है। तो यहाँ पर ये लाभ बताया जा रहा है। अब किसी भी प्रकार के लाभ के लिए सरकारी यूएएन नंबर कंपलसरी होने जा रहा है। आने वाले समय में इस पर काम चल रहा है सरकार की तरफ से। ये एक कॉमन जानकारी है, सभी को इसका पता होना चाहिए। इसके बाद करनाल भास्कर से अपडेट देख लेते हैं। वेतन नहीं मिलने व अन्य मांगों को लेकर सफाई कर्मचारियों का एचएसवीपी कार्यालय पर प्रदर्शन। सफाई कर्मचारी विरोध जताकर आज डीसी को सौंपेंगे मांगों का ज्ञापन। जी हां दोस्तों, यहां पर एचएसवीपी कार्यालय में सफाई कर्मचारी ने मांगों को लेकर धरना दिया है। कर्मचारी पिछले पाँच दिनों से जो है धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ पर बता दें साथियों आप लोगों को तीन महीने से वेतन नहीं मिलने, ईपीएफ ईएसआई का जो पैसा कट रहा है उसकी प्रॉपर जानकारी न देने जैसी मांगों को लेकर यहाँ पर कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं। इन्होंने आरोप लगाया है कि डिजिटल सिग्नेचर जो ठेकेदार है वह पीएफ में न नहीं कर रहा है या फिर सफाई का जो इनका सामान है, बेसिक सुविधाएं हैं, इनको वो उपलब्ध नहीं करवाई जा रही हैं और कम वेतन इनको दिया जा रहा है, कम वेतन पर इनको काम करने को मजबूर किया जा रहा है। तो इस तरह की समस्याओं को लेकर यहाँ पर जो आज है ये जो है डीसी साहब को प्रदर्शन करते हुए ज्ञापन सौंपेंगे करनाल में। तो यहाँ पर कर्मचारी एचएसवीपी के प्रदर्शन करते हुए आप लोग देख पा रहे हैं। कैथल से देख लेते हैं, अनिल बने हैं पब्लिक हेल्थ विभाग मैकेनिकल कर्मचारी यूनियन के प्रधान। तो जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग मैकेनिकल कर्मचारी यूनियन की दोस्तों जो मीटिंग हुई है सोमवार को, जिसमें हरियाणा कर्मचारी महासंघ ब्रांच कैथल का त्रिवार्षिक चुनाव दोस्तों यहाँ पर संपन्न करवाया गया और सर्वसम्मति से जो है नई कार्यकारिणी का गठन कर दिया गया है। तो सभी साथी जो है यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं ओथ लेते हुए, यानी कि शपथ लेते हुए। इसके बाद महेंद्रगढ़ से अपडेट देख लेते हैं। बकाया वेतन देने की मांग को लेकर आज देंगे ज्ञापन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो gramin safai karmchari है, gramin chaukidar है दोस्तों, इन्होंने जो है ज्ञापन दिया अपने छः माह की वेतन न आने पर। जी हाँ, पिछले छः माह का वेतन दोस्तों इनका जारी नहीं हुआ है, जिससे कर्मचारी आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं। gramin chaukidar हैं, सफाई कर्मचारी हैं, जल कर्मचारी हैं, इनके साथ तो अक्सर ऐसा ही देखने में आता है दोस्तों। काफ़ी लंबे लंबे समय के बाद दोस्तों जो है इनका जो है पैसा जारी किया जाता है, वो भी प्रदर्शन करने के बाद, मांगने के बाद। तो यहाँ पर इसी से परेशान होकर, आर्थिक तंगी का ये जो सामना कर रहे हैं, इससे परेशान होकर इन्होंने जो है डीसी साहब को ज्ञापन देने का आखिरकार निर्णय लिया। और अंत में यहाँ पर देख लेते हैं, चुनाव में 9 लाख तक अस्थायी नौकरियां सृजित होने की उम्मीद उद्योग विशेषज्ञ। 9 लाख अस्थायी नौकरियों का मतलब है यहाँ पर जैसा कि भाई अब काम बढ़ता है तो कोई झंडे, पर्चे, बैनर, किसी प्रकार की छपाई, रंगाई, प्रिंटिंग में कुछ किसी न किसी तरीके से पर्चे बांटने में मतलब बहुत सारा जो है इस तरह के अस्थायी रोजगार देता है चुनाव जब भी आता है। तो 9 लाख अस्थायी नौकरियां जो है इस बार सृजित होने की उम्मीद है। आप लोगों को पता है आ, मतलब बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा पैसे का फ्लो होता है चुनाव में। अब लोकसभा चुनाव तो पूरे देश में होता है, तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करती हैं जो चुनावी जो पार्टियां होती हैं और जो उम्मीदवार होते हैं वो काफ़ी सारा पैसा खर्च करते हैं, जिस वजह से यहाँ पर जो आ, एक मजदूर वर्ग है उसको जो है काफ़ी उसका जो है फ़ायदा भी मिलता है, उनको काम मिलता है, रोज़गार मिलता है। तो बहुत बार तो ऐसा देखने में आता है काफ़ी काफ़ी जो है जो होते हैं ठीक ठाक पैसा कमा लेते हैं मजदूर जो इस चुनाव सीजन में। तो यहाँ पर कुछ इसी तरह के आंकड़े दिए गए हैं। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की आउटसोर्सिंग kache karamchari जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं haryana में एजुकेशन से रिलेटेड outsourcing kache karamchari जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.